संस्कृत साहित्य को एक अहम योगदान देने वाले के बारे में आज बात करेंगे, वो व्यक्ति है पतंजलि। पतंजलि ने एक ऐसी चीज़ लिखी जिसका नाम है महाभाष्य, और जैसा नाम है वैसा उसमें उन्होंने उसकी समीक्षा लिखी है व्याकरण की। व्याकरण महाभाष्य के लेखक, व्याकरण जो महाभाष्य लेख वो कृत्य है, उसके जो लेखक है पतंजलि है। अपने लिए गोनर्दी और गोणिका पुत्र का प्रयोग किया है इन्होंने, क्योंकि इनकी माता या पिता का नाम गोणिका होगा या नारद, नारद के पुत्र होंगे ये। इसके ज्ञात होता है कि ये गोनर, गोनर्द गोंडा उत्तर प्रदेश के निवासी थे। उल्टा हो गया, कहने का मतलब कि हम अधिकतर अपने माता पिता के नाम पे पुकारे जाते हैं, पर यहाँ है जहाँ उत्तर प्रदेश गोंडा बहराइच बस्ती देवरिया के पास में है, वहीं है गोंडा। हम्म, समझ रहे हो ना? हाँ, तो वही है गोणिका पुत्र। इन्हें क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये गोंडा उत्तर प्रदेश के निवासी थे तथा इनकी माता का नाम गोणिका था। देखो मैंने बताया था ना, यानी कि दोनों चीज़ बोले कि गोंडा के थे ये, गोणिका पुत्र इसलिए कहे जाते हैं क्योंकि ये इनकी माता का नाम था। कुछ विद्वानों ने इन्हें कश्मीरी कहा है, कश्मीर के बारे में हो सकता है इन्होंने बहुत ज़्यादा इन्होंने इसमें लिखा हो। कुछ विद्वान इन्हें कश्मीर मानते हैं। प्रायः माना जाता है कि विद्वान ही, प्रायः माना जाता है कि इन्होंने ही योग सूत्र की रचना की थी। कुछ विद्वानों ने तो इन्हें आयुर्वेद के ग्रंथ रचक संहिता का भी लेखक या संस्कर्ता मानते हैं। पतंजलि का समय अधिक विवादास्पद नहीं, प्रायः इन सभी विद्वानों में 2000 ईस्वी पूर्व से 150 ईस्वी पूर्व तक मानते हैं। अधिकतर जितने भी विद्वान हैं इनको 150 ईस्वी से 200 ईस्वी पूर्व तक मानते, मानते हैं, कालिदास के आसपास का मानते हैं। पतंजलि ने काल निर्णय का सबसे पुष्ट प्रमाण पुण्यमित्र शुंग नरेश के द्वारा संचालित अश्वमेध यज्ञ है, जिसमें उल्लेख पुराणों में मिलता है और पतंजलि भी निर्दिष्ट भी निर्दिष्ट करते हैं, निर्दिष्ट भी निर्दिष्ट करते हैं। पुण्यमित्रो यजते जायका याजमंत्री तंत्र भविष्यत पुष्यमित्रो जयते याजका याजयन्ति तत्र भविष्यति पुत्रमित्रो याजयन्ति याजयन्ति स्पष्टतः। पुष्यमित्र के अनेक पुरोहित ने पतंजलि भी थे, अनेक पुरोहितों में पतंजलि भी थे। इसी काल में महाभाष्य की रचना हुई थी। महाभाष्य की रचना इसी काल में बताया जाता है हुई थी। इतिहासकार मानते हैं कि अंतिम मौर्य नरेश को मारकर अपने सेनापति पुण्यमित्र ने 175 ईस्वी पूर्व में मगध के राज्य आत्मसात किया था, मगध का राज्य आत्मसात किया था तथा मत्स्य पुराण में निर्देश से पता लगता है कि 36 वर्षों तक राज के बाद अपने अश्वमेध यज्ञ किया था।
यह समय कुछ ही दिन पूर्व किसी यवन आक्रांता ने साकेत तथा माध्यमिका नगरों पर घेरा डाला था। उसका उल्लेख पतंजलि करते हैं। अरुणगद यवनो अधिमिकाय अरुण यवन साकेतकम। कहने का मतलब कि जो पतंजलि थे ये तो इनका मतलब कहाँ पैदा हुआ है, किस तरह से क्या रचनाकार मानते हैं क्या नहीं, परंतु पतंजलि ने क्या किया, इन्होंने हमारे व्याकरण को किस तरह से मतलब क्या क्या योगदान दिया जो आज इतना फेमस है। पतंजलि महाभाष्य, पतंजलि महाभाष्य लोग करते हैं। महाभाष्य का महत्व क्या है यार, पतंजलि का योगदान क्या है, पतंजलि ने योगदान क्या दिया है, आइए बात करते हैं। और महाभाष्य का महत्व भी क्या है। पतंजलि ने पाणिनि के महत्वपूर्ण सूक्तों तथा उन पर कात्यायन के वार्तिक की समीक्षा महाभाष्य में की है। समीक्षा के क्रम में उन्होंने इतिहास, धर्म, समाज, राजनीति, लोक प्रथा इत्यादि अनेक विषयों पर प्रकाश डाला है कि समाज किस तरह था, व्यवहार किस तरह था, लोग किस तरह से, राजनीति किस तरह की जाती है, उस पर उन्होंने लिखा था, उस पर व्यवहार इन्होंने मतलब विषयों पर प्रकाश डाला है। जैसे अपने युग की घटनाओं, यवनों का संकेत पर घेरा डालना, अभिनयों, कंस आदि की जो चीज़ें रचना की जाती थी, वासवदत्ता वासवदत्ता की कहानी जो है आ, है विश्वचरितम में आदि सभी का उन्होंने उल्लेख किया था। इस प्रकार महाभाष्य में पतंजलि ने तत्कालिक संस्कृत परिवेश में झांकने के लिए पर्याप्त सामग्री दी थी। सूक्तों के अनुसरण करने वाले पदों में सूत्रार्थ का विवरण व्याख्या देते हुए जब कोई अपने पदों का भी व्याख्यान करता है तब उसे भाष्य कहते हैं, भाष्य कहते हैं। जब कोई अच्छा मतलब कहने का मतलब जो सूक्त के अनुसरण करने वाले पदों से मतलब जो हम पढ़ रहे हैं उसके पदों से विवरण की व्याख्या देते हुए जब कोई अपने पदों का व्याख्यान करता है, मतलब कि जैसे मैं व्याख्या दे रहा हूँ कि पाणिनि ने ये किया था, तो मैं थोड़ा बता रहा हूँ कि यार जैसे बुक में हम पढ़ते हैं, पढ़ लिया, फिर उसको व्याख्या कर दिया हमने, दूसरे को बताते समय जैसे व्याख्या करते हैं तो वो हमारे व्याख्यान से भाष्य कहते हैं, उसके क्या कहते हैं, भाष्य कहते हैं। यद्यपि संस्कृत शास्त्रों में कई भाष्य हैं, जैसे <clears throat> शाक भाष्य, शांकर भाष्य, रामानुज भाष्य आदि बहुत सारे भाष्य लिखे गए हैं। पतंजलि भाष्य ही मिलता है कौरव के तौर पे, यही इसकी महत्ता का सूचक है। यहाँ पतंजलि को तीर्थदर्शी व्याकरण के अतिरिक्त अन्य आगमों का ज्ञाता कहा गया है। महाभाष्य सभी लौकिक युक्तियों तथा परिभाषाओं के संकेतों, न्याय बीज से संपन्न है। महाभाष्य के प्रथम आहिक के द्वारा पतंजलि ने भूमि लेखन की यास्कीय विधि को विकसित किया। यास्क निरुक्त के प्रथमाध्याय के रूप में शास्त्र की पूर्व पीठिका भूमिका की परंपरा का प्रवर्तक कर चुके हैं। महाभाष्य के प्रथम आहिक को पसपसा विमर्श कहते हैं, यानी कि विमर्श कहते हैं। इनमें शब्द और अर्थ का स्वरूप, व्याकरण के योगदान, शब्द अनुशासन की प्रक्रिया, शब्दार्थ संबंध, व्याकरण का रूप तथा सूक्तों में वर्णोत्पत्ति का महत्व, इस प्रकार आवश्यक विषयों का गंभीर विवेचन सरल शैली में किया गया कि जो इसमें सारी चीज़ें होती हैं ना, प्रयोजन, व्याकरण, शब्दार्थ, संबंध किसका किससे है, वो सारी चीज़ें इन्होंने बहुत बखूबी इसमें किया है। बहुत शैली का विवेचन किया, गंभीर सरल अचानक शैली का जो है इन्होंने विवेचन किया है। व्याकरण शास्त्र में पाणिनि, कात्यायन तथा पतंजलि को त्रिमुनि कहा जाता है। पहला जो होता है पाणिनि है, दूसरा कात्यायन और तीसरा जो है वो पतंजलि है। इनको व्याकरण शास्त्र का त्रिमुनि कहा जाता है। इस पाणिनि सूत्र को त्रिमुनि व्याकरण के रूप में भी प्रतिष्ठा प्राप्त है। व्याकरण जो शास्त्र है इसे त्रिमुनि भी कहा, त्रिमुनि से भी प्रतिष्ठा प्राप्त है। इन मुनियों में भी सिद्धांत की सृष्टि में क्रमशः प्रामाणिकता बढ़ती गई है। क्रमशः ये है क्योंकि पाणिनि, कात्यायन, पतंजलि आए तो इनमें जो इनकी जो सिद्धि है वो बहुत आगे बढ़ती चली गई है। इसको ध्यान रखना आप सब लोग, जो पेपर में आता है तो ये सारी छोटी छोटी चीज़ें होती हैं कि इन्होंने क्या किया, मतलब इन्होंने जो अपने शब्द का अर्थ स्वरूप बताया, व्याकरण का प्रयोजन बता दिया, ये सारी चीज़ें लिखोगे तो आपको नंबर अच्छे मिल जाएंगे। तो छोटी छोटी चीज़ें ध्यान रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.